Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, संडे के एक नए टेक क्यू वीडियो में फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज है संडे और संडे के इस वीडियो में मैं आप लोगों के कुछ इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस के आंसर देता हूं, आपके कुछ डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करता हूं। तो चलिए करते हैं आज के क्वेश्चन आंसर शुरू। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर लेते हैं महर्षि ऋतुराज जी का। ये लिखते हैं कि सेवेंटी फोर के में मिल रहा है, ले सकता हूँ क्या? तो महर्षि ऋतुराज जी यहाँ पर पूछ रहे हैं हायर ब्रांड के क्यू एल ई टीवी के बारे में, जो कि अभी कुछ टाइम पहले ही लॉन्च हुआ था। इसका जो 65 इंच का वेरिएंट है उसका प्राइस seventy three thousand nine hundred ninety rupees है, तो सेवेंटी फोर के ही ये हो जाता है। तो महर्षि ऋतुराज जी देखिए, मुझे लगता है कि इस टीवी के कंपैरिजन में आपको VU Masterpiece Glo TV लेना चाहिए। 65 इंच का वेरिएंट, वो भी I think eighty thousand या एट्टी फोर थाउजेंड के आसपास में उसका प्राइस है, लेकिन इस टाइम उस पर करीब थ्री थाउजेंड रुपीज़ का कूपन डिस्काउंट मिल रहा है और कुछ क्रेडिट कार्ड पे डिस्काउंट वगैरह ऐड करके वहाँ पर भी आपको ये TV VU Masterpiece Glow TV seventy four thousand rupees के आसपास में मिल जाएगा। तो वो I think लेना बेटर है। हायर ब्रांड के जो टीवी हैं वो उतने पॉपुलर नहीं है। मैंने आज तक हायर ब्रांड का कोई टीवी पर्सनली यूज़ करके कभी नहीं देखा है, तो इसके बारे में बता पाना थोड़ा मुश्किल है कैसी इसकी परफॉर्मेंस है। तो अगर आपको अगर ठीक लगे तो आप VU Masterpiece Glow TV purchase करें। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं ए के जी जी के ए का। ये लिखते हैं कि भाई 55 इंच कौन सा टीवी लूँ, आप प्लीज़ गाइड कर दो। बिटवीन थर्टी फोर्टी लेना 55 इंच है। ए के जी अगर आपको इस टाइम परचेज़ करना है तो आप व्यू ग्लो एल ई टीवी ले सकते हैं, काफ़ी बढ़िया टीवी है। ये राउंड आपको 55 इंच का वेरिएंट फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाएगा। और इसके अलावा आप L G U Q seven five zero zero model भी ले सकते हैं। इसका प्राइस करीब forty four thousand nine hundred ninety rupees है, लेकिन इस पर एक थ्री थाउजेंड रुपीज़ का कूपन डिस्काउंट मिल रहा है। और H D F C bank के क्रेडिट कार्ड से या फिर डेबिट कार्ड से आप पेमेंट करते हैं तो वहाँ पर आपको फोर थाउजेंड रुपीज़ का डिस्काउंट और मिल जाएगा। टोटल डिस्काउंट यहाँ पर आपको सेवन थाउजेंड रुपीज़ का मिल जाएगा। और उसके बाद में एल जी का फिफ्टी फाइव इंच का टीवी आपको थर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाएगा। तो ये I think काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है, तो आप ये टीवी परचेज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास में H D F C bank का क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड नहीं है तो आप अपने रिलेशन में अपने किसी फ्रेंड वगैरह से आप कंफर्म कर सकते हैं, मे बी किसी न किसी के पास ज़रूर होगा। तो आप बेटर रहेगा कि L G U Q seven five zero zero model purchase कर लें। अगर वो नहीं करना चाहते हैं तो व्यू ग्लो एल ई टीवी ले सकते हैं। और अगर इन दोनों टीवी में से कोई नहीं लेना चाहते हैं तो फिर आप ब्लॉपंक्ट क्यू एल ई टीवी ले सकते हैं, वो भी आपको फिफ्टी फाइव इंच का वेरिएंट थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अंडर में मिल जाएगा। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं अरुण सिंह जी का। ये लिखते हैं कि सर फ़ोन से वाईफाई कनेक्शन नहीं हो रहा है, क्या करूँ? अरुण सिंह जी, अगर आपके फ़ोन के हॉटस्पॉट से अगर आपका टीवी कनेक्ट नहीं हो रहा है तो आप चेक करें कि आपने अपने टीवी को हॉटस्पॉट की सेटिंग में कहीं ब्लॉक तो नहीं किया हुआ है, या फिर आपने वहाँ पर डिवाइस की लिमिट तो नहीं लगाई हुई है कि एक डिवाइस कनेक्ट होगी या दो डिवाइस कनेक्ट होंगी। तो आप एक बार वो चेक कर लें। और उसके बाद भी अगर प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो फिर आप हॉटस्पॉट का आप नाम चेंज कर दें और पासवर्ड भी चेंज कर दें और उसके बाद में आप कनेक्ट करें तो I think connect हो जाना चाहिए। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं पुष्प जी का। ये लिखते हैं कि please suggest me good quality Samsung 55 inch TV for long time uses offline market.
पुष्प जी देखिए सैमसंग के टीवी में काफ़ी ज़्यादा बैकलाइट बीडिंग के इशू की कंप्लेन सुनने को मिलती हैं, तो मुझे बड़ा थोड़ा सा डाउटफुल लगता है कोई भी टीवी सजेस्ट करना। फिर भी अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो Samsung B U eight five seven zero model आप परचेस कर सकते हैं। ट्वेंटी ट्वेंटी टू का मॉडल है, काफ़ी बढ़िया टीवी है, ऑफलाइन मार्केट में आपको वो मिल जाएगा। और इस टाइम जो है सैमसंग के ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के टीवी मॉडल भी मार्केट में आना शुरू हो चुके हैं, तो वो भी आप वहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। हालांकि मैंने अभी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का कोई मॉडल पर्सनली अभी चेक नहीं किया है जाकर, तो आप चेक कर लें। अगर कोई नहीं मिलता है तो आप लास्ट ईयर वाला model B U eight five seven zero model भी परचेस कर सकते हैं। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं ट्राई टू सी एवरीथिंग का। ये लिखते हैं कि सर मेरा सैमसंग का टीवी तीन महीने में डेड हो गया है, क्या मुझे रिप्लेसमेंट या रिफंड मिल सकता है? वो रिपेयर करके देंगे बोल रहे हैं, मैं रिपेयर नहीं करवाना चाहता। आज पच्चीस दिन हो गए हैं, बस बात चल रही है और मेरा रिपेयर रिक्वेस्ट कैंसिल कर दिया है। ट्राई टू सी एवरीथिंग जी, देखिए अगर कोई भी प्रोडक्ट होता है वो रिपेयरेबल कंडीशन में होता है, वारंटी पीरियड में अगर वो रिपेयर हो सकता है तो उसे रिपेयर करके ही पहले दिया जाता है। रिपेयर करने के बाद भी अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आती है तो फिर आपको रिप्लेसमेंट मिल जाता है। अब यहाँ पे ये देखने वाली बात होगी कि पूरा जो टीवी डेड हुआ है तो एक्चुअली उसमें क्या डेड हुआ है, पैनल डेड हुआ है या फिर मदरबोर्ड डेड हुआ है या फिर पावर सप्लाई डेड हुई है। तो अगर एक न्यू पावर सप्लाई आपको इंस्टॉल करके दे दी जाती है, अगर वो ख़राब हुई है तो, या मदरबोर्ड ख़राब हुआ है तो मदरबोर्ड आपको रिप्लेस करके दिया जाता है, पैनल अगर डेड हुआ है तो पैनल रिप्लेस करके दिया जाता है। तो I think उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, वो आप रिप्लेस करवा सकते हैं। रिफंड या रिप्लेसमेंट थोड़ा बात की बात हो जाती है, वो एकदम से नहीं दिया जाता है। और आपकी रिपेयर रिक्वेस्ट कैंसिल कर दिए तो ऐसा वो I think नहीं करना चाहिए। और जब तक रिपेयर नहीं हो जाता है आप दोबारा से कंप्लेन करें, और जो भी आप कंप्लेन करते हैं तो उसकी कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह जो आप अपने पास में रख लें। अगर ईमेल कर रहे हैं तो ईमेल के अपने जो स्क्रीनशॉट है वो भी आप अपने पास में रखें, और जो भी इंजीनियर वहाँ से विजिट करने आता है उसका नाम नंबर भी आप अपने पास में नोट करके ज़रूर से रख लें, और हो सकता है उससे बात करते टाइम पे आप वीडियो भी रिकॉर्ड करके रख लें। और उसके बाद में अगर ये आपकी कंप्लेन कैंसिल कर रहे हैं, बार बार रिपेयर करके नहीं दे रहे हैं, तो फिर आप कंज्यूमर फॉरम में इनकी कंप्लेन कर सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि सैमसंग एक प्रीमियम ब्रांड है और बिना रिपेयर करे हुए अगर टीवी तीन महीने में ही डेड हो गया है, वारंटी पीरियड में है, तो बिना रिपेयर किए हुए या रिप्लेसमेंट किए हुए वो आपकी रिटर्न, वो आपकी जो रिक्वेस्ट है वो कैंसिल तो नहीं करेंगे। कैंसिल कर दिए किसी रीज़न से, हो सकता है कोई गलती जो उसने इंजीनियर आया हो उसने वहाँ पर कुछ गलत रिपोर्टिंग कर दी हो, तो आप एक बार दोबारा से फिर वहाँ पर कंप्लेन कर दें। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं अविनाश चौहान जी का। ये लिखते हैं कि सर आपके भरोसे पर ऑर्डर कर दूं क्या, प्रोडक्ट मिलने चाहिए बस। अविनाश चौहान जी देखिए, आप मेरे भरोसे पे ऑर्डर ना करें, हो सकता है कि ऑर्डर आपको मिल जाए, हो सकता है ना मिले। देखिए मुझे तो ऑर्डर मिल गया था और जिस दिन मैंने बुक किया था सुबह को ग्यारह बजे, शाम को ही चार बजे इन्होंने वो डिस्पैच कर दिया था, तो मुझे तो ऑर्डर मिल गया था। लेकिन आप मेरे भरोसे पर ना करें, क्योंकि यह हो सकता है कि कोई प्रॉब्लम हो जाए, किसी वजह से आप ना मिले तो आप फिर उसका दोष जो है मुझे देंगे। और मुझे भी इस वेबसाइट के बारे में कोई एग्जैक्टली ज़्यादा पता नहीं है, अचानक से ये मेरे सामने आ गई थी तो मैं सोच रहा था कि इसका वीडियो बनाऊँ। मुझे लगा एक्चुअल में ये फ्रॉड वेबसाइट है, तो एक बार मैंने सोचा कि चलो इससे पहले इसको ट्राई करके देखते हैं, चेक करके देखते हैं कि वाकई से प्रोडक्ट रिसीव होते हैं। उसके बाद अगर रिसीव नहीं होते हैं तो फिर मैं वीडियो बनाऊंगा। तो मैंने सारी स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके भी रख ली थी ऑर्डर बुक करते टाइम पे। तो फिर उसके बाद मैंने बुक किया और जब प्रोडक्ट रिसीव हो गए तो उसका वीडियो तो बनाकर मैंने आपको दिखाई दिया है। तो आप चाहें तो बुक कर सकते हैं। और यहाँ से अगर आप कुछ बुक करेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा ना मिनिमम ऑर्डर की भी ये लिमिट लगा देते हैं कि आप एक हज़ार रुपये से कम के ऑर्डर बुक नहीं कर सकते, कम से कम आपको एक हज़ार रुपये का परचेज़ वहाँ पे करना पड़ेगा और उस एक हज़ार रुपये पे फिर जीएसटी भी लगेगा और शिपिंग चार्जेस भी लगेंगे, तो वो एक हज़ार रुपये के फिर चौदह सौ पंद्रह सौ रुपये बन जाते हैं। तो आप चाहें तो ऑर्डर बुक कर दें। और एक चीज़ और है, अभी मैं आगे अगले कमेंट में वो बताऊंगा, इसी वेबसाइट के बारे में ही है। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं जोगेंद्र कुमार जी का। ये लिखते हैं कि आसिफ सर, मेरे भाई ने एलजी का new 32 inch 2023 model L Q six four five bezelless V A panel के साथ ले लिया है। सर ये नकली टीवी तो नहीं है, जेन फाइव प्रोसेसर भी नहीं, हरियाणा डीलर से लिया है, एलजी की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी शो नहीं कर रहा है, सत्रह हज़ार पाँच सौ में लुट तो नहीं गए, प्लीज़ रिप्लाई। जोगेंद्र कुमार जी, अगर आपने ये टीवी परचेज़ किया है हरियाणा के डीलर से और अगर आपका टीवी इंस्टॉल करने के लिए एलजी की तरफ से ही टेक्नीशियन ने विजिट कर किया होगा डेफिनेटली उसको इंस्टॉल करने के लिए, अगर उसने विजिट कर लिया है और उसने प्रॉपर सब कुछ चेक कर लिया तो उसका मतलब है कि आपका वो टीवी ठीक ही होगा। हो सकता है कि एलजी की वेबसाइट पे भी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का ये मॉडल है तो अपडेट ना किया गया हो और एग्जैक्टली ऐसे बता पाना मुश्किल है। तो अगर आप टीवी की कुछ इमेज मुझे भेज दें, उसके टीवी के रियर साइड में एक स्टिकर लगा होता है, उसकी आप इमेज मुझे भेज दें और जो उसका बॉक्स है, बॉक्स पे भी साइड में एक स्टिकर लगा हुआ है जिसपे manufacturing date, TV model number, price वगैरह सारा कुछ मेंशन होता है, तो एक बार से मुझे वो ज़रूर भेज दें। और एलजी का जो लोगो लगा हुआ होगा नीचे वाले बेजल पे, जो उसकी ब्रांडिंग उन्होंने अपनी की हुई होगी, तो उसका भी मुझे एक फ़ोटो क्लिक करके दो तीन फ़ोटो भेज दें। आप मेरी ईमेल आईडी पे भेज दें और कमेंट में मैंने अपना मोबाइल नंबर भी मेंशन कर दिया है, तो आप उस पर मुझे भेज दें व्हाट्सएप नंबर पे, तो मैं चेक करके थोड़ा आपको बता सकता हूँ। और कुछ मॉडल कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि न्यू लॉन्च होते हैं, मार्केट में पहले आ जाते हैं और एलजी की वेबसाइट पे बाद में अपडेट किए जाते हैं, तो ऐसा भी हो सकता है। लेकिन अगर एलजी की तरफ से टेक्नीशियन ने आके टीवी को इंस्टॉल किया है तो फिर डेफिनेटली वो ओरिजिनल टीवी ही होगा, क्योंकि अगर वो नकली टीवी होगा तो वो इंस्टॉल करेगा ही नहीं और आपको बता देगा। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं प्रशम जैन जी का। ये लिखते हैं कि सर आप इस प्रोजेक्टर के लिए कौन से टाइप का स्क्रीन सजेस्ट करोगे, मैंने ले लिया है, ये प्रोजेक्टर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है एंड अभी मैं वाइट बॉल पे प्रोजेक्ट करके देख रहा हूँ। I am looking to enhance the experience, A L R screen लेना चाहिए या रेगुलर वाइट, हंड्रेड इंच में best value for money screen कौन सा रहेगा। प्रशम जैन जी यहाँ पर बात करें पिक्सपैक मैक्स प्लस प्रोजेक्टर के बारे में, जिसका रिव्यू मैंने अभी कुछ टाइम पहले किया था और एक और पिक्सपैक ब्रांड का मेरे पास में प्रोजेक्टर आ गया है तो उसका भी वीडियो है, I think कल या परसों में आ जाएगा।
तो देखिए ए एल आर स्क्रीन लेना तो I think ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि देखिए ए एल आर स्क्रीन पे भी आपको डार्क रूम तो करना ही पड़ता है और डार्क रूम में ही आपको बेस्ट पिक्चर क्वालिटी मिलती है, चाहे फिर वो ए एल आर स्क्रीन हो या फिर वो वाइट स्क्रीन हो। तो ए एल आर स्क्रीन में आप इतने ज़्यादा पैसे वेस्ट ना करें, आप वाइट स्क्रीन ही परचेज़ कर लें। और अलग अलग टाइप की काफ़ी सारी वाइट स्क्रीन मार्केट में मिल जाती हैं। सिंपल एक फैब्रिक आपको मिल जाएगी जिसका मैंने रिव्यू किया हुआ है, तो उस स्क्रीन के वीडियो का लिंक मैं ऊपर आई बटन में दे दूंगा, तो वो स्क्रीन आप परचेज़ कर सकते हैं। वो आपको हंड्रेड इंच की अराउंड बारह सौ तेरह सौ रुपये में मिल जाती है। उसको आप सिंपली वॉल पे ऐसे कीले लगाकर और उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। थोड़ा सा और आपको क्लियर क्लीन लुक चाहिए तो फिर आप मैप टाइप स्क्रीन ले सकते हैं। थोड़ी सी और अच्छी क्वालिटी में स्क्रीन चाहिए तो आप, आप पुल डाउन मैनुअल स्क्रीन ले सकते हैं, जिसमें आपको दो वेरिएंट मिल जाते हैं, एक ऑटो लॉक में आती है, एक विदाउट लॉक आती है, तो वो आपको हंड्रेड इंच की चार पाँच हज़ार रुपये के अंडर में मिल जाती हैं। तो मेरा सजेशन तो आपको यही रहेगा कि आप एक वाइट स्क्रीन ही परचेज़ कर लें, वो आपको कम प्राइस में मिल जाती है। और जो भी बेस्ट प्रोजेक्टर स्क्रीन है सभी के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उन्हें आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। अगला यहाँ पे एक क्वेश्चन और लेते हैं पिक्सपैक मैक्स प्लस प्रोजेक्टर के बारे में। ये लिखते हैं खुर्शीद खान जी, इन्होंने पूछा है कि ये अमेजोन पे ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का है, आप ट्वेंटी थाउजेंड का बोल रहे हो। खुर्शीद खान जी, मैंने अपने वीडियो में नहीं कहा है कि ये आपको अमेजोन पे ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ में मिलेगा। I think ये वाला जो पर्टिकुलर मॉडल है ये अमेजोन पर नहीं है, अभी इन्होंने रिसेंटली वहाँ पर ऐड किया होगा इसके सेलर ने, तो मुझे आइडिया नहीं है। लेकिन ये आपको सिर्फ मिलता है पिक्सपैक डॉट इन और D deal dot in website पे, क्योंकि पिक्सपैक डॉट इन और डी डील डॉट इन जो वेबसाइट है इसकी ऑथराइज्ड डीलर है, इसकी बेसिकली ऑनर है, तो वही इसको सेल करते हैं। और उन वेबसाइट पे इसका जो प्राइस है वो है twenty two thousand nine hundred ninety rupees. लेकिन आप एक कूपन कोड है टी एस टी थ्री, वो आप अप्लाई कर देंगे तो आपको थ्री थाउजेंड रुपीज़ का डिस्काउंट मिल जाएगा। और उसके बाद में ये प्रोजेक्टर आपको मिलेगा nineteen thousand nine hundred ninety rupees में। तो यहाँ पर ये जो प्रोजेक्टर है मुझे रिव्यू के लिए भेजा गया था, इसके लिए मुझे कोई पेमेंट नहीं किया गया था और मेरे पास से जो प्रोजेक्टर था वो भी वापस मंगा लिया गया था, लेकिन इतना बेनिफिट दे दिया गया था टी एस टी थ्री यानी कि technical show time थ्री करके उन्होंने एक शॉर्ट करके मुझे कूपन कोड बनाकर दिया था कि भी जो हमारे व्यूअर्स हैं अगर ये प्रोजेक्टर परचेज करेंगे तो थ्री थाउजेंड रुपीज़ का डिस्काउंट उन्हें दे दिया जाएगा। तो इस वजह से जो है ये ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का है, लेकिन ट्वेंटी थाउजेंड में मिल जाता है वो कूपन कोड यूज़ करके। अगला यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं विद्युत घोष जी का। ये लिखते हैं कि Asif ji nice different type video, it's true product are really cheap compare to Amazon, but what's the return policy. तो यहाँ पर विद्युत घोष जी पूछ रहे हैं, अभी कुछ दिन पहले मैंने दो वीडियो अपलोड किए थे एक ड्यू डेप ऐप के बारे में, जिसपे काफ़ी सस्ते में प्रोडक्ट मिल रहे थे अमेजोन और फ्लिपकार्ट के या किसी अदर वेबसाइट के कंपैरिजन में काफ़ी सस्ते में प्रोडक्ट मिल गए थे। मुझे लग रहा था कि फ्रॉड वेबसाइट है, मैंने वहाँ से प्रोडक्ट मंगा लिए और मुझे रिसीव भी हो गए। कुछ प्रोडक्ट अच्छे निकले, कुछ प्रोडक्ट ख़राब निकले। उसके दो वीडियो मैंने बनाए हुए हैं, पार्ट वन और पार्ट टू, वो आप देख सकते हैं, उनके लिंक ऊपर आई बटन में मिल जाएंगे और वीडियो के एंड में भी मिल जाएंगे। तो यहाँ पर विद्युत घोष जी पूछ रहे हैं कि इनकी रिटर्न पॉलिसी के बारे में। तो विद्युत घोष जी देखिए, इन्होंने अपनी वेबसाइट पे रिटर्न पॉलिसी मेंशन की हुई है, उसमें इन्होंने कहा है कि थर्टी डेज़ के अंदर अगर कोई प्रोडक्ट आपको डिफेक्टिव या डैमेज मिला है तो आप थर्टी डेज़ के अंदर जो है रिप्लेसमेंट या फिर वहाँ पे रिफ़ंड ले सकते हैं। वो उनकी पॉलिसी के अकॉर्डिंग जो भी उनकी टर्म कंडीशन वहाँ पर मेंशन उन्होंने की है। तो आपने इस वीडियो का अगर दूसरा पार्ट देखा होगा तो वीडियो के एंड में मैंने एक एयर इन्फ्लेटर दिखाया जो कार बाइक में हम एयर इन्फ्लेट कर सकते हैं। उसका जो गेज उसमें दिया गया है, जो मीटर दिया गया है, तो जब मैंने उस एयर इन्फ्लेटर को अपने कार के साथ में कनेक्ट किया तो आई टेन मेरे पास में कार है, उसमें करीब थर्टी थ्री एवरेज उसकी एयर उसके अंदर रहती है, लेकिन वो उसका जो मीटर है एयर इन्फ्लेटर का तो वन फोर्टी वहाँ पे दिखा रहा था। पाँच मिनट कनेक्ट करने के बाद भी वहाँ पर जो है एयर एक पॉइंट भी उसने एयर इन्फ्लेट वहाँ पर नहीं की। तो मैंने उसकी रिटर्न रिक्वेस्ट की, इनका मेल आईडी उन्होंने दिया हुआ था info at the rate Dude app dot com करके, उस पर मैंने मेल किया रिटर्न के लिए। वहाँ से मेरे पास रिप्लाई आ गया कि हमारे कस्टमर के एग्जीक्यूटिव आपसे कॉल पे बात करेंगे, लेकिन दो दिन कोई कॉल नहीं आई। तीसरे दिन उनका मेरे पास में व्हाट्सएप पे मैसेज आता है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर ये इनका मैसेज आया, hello Harpreet Kaur this side from Dude app company, if you have any query regarding Dude app app can tell me. Actually I have received your number from concern team and I have dialled your number but no one pick up the call. तो इनका कहना है कि मैंने जो मेल में कंप्लेन की थी वहाँ से इनको कंप्लेन मेरी फॉरवर्ड की गई होगी। तो इनका कहना है कि इन्होंने मुझे कई बार कॉल की लेकिन आ, मेरा जो नंबर था वो किसी ने पिक नहीं किया। लेकिन जिस दिन इन्होंने मुझे ये मैसेज किया है, अभी परसों उन्होंने मैसेज किया था, तो सारा दिन मेरे पास में कोई भी कॉल नहीं आई। एक दो कॉल आई थी, वो नोन पर्सन की आई थी, वो मैंने पिक की थी, तो, तो मैं सारी कॉलें ज़रूर पिक करता हूँ। फिर भी मैंने इनको रिप्लाई भी किया और इस नंबर पे इनको मैंने कॉल भी किया, तो इन्होंने मुझे दूसरा नंबर, दूसरे का नंबर दे दिया। दूसरे से जब मैंने बात की तो उन्होंने मुझे फिर से इनका नंबर दे दिया और मैंने फिर व्हाट्सएप पे भी इनको मैसेज किए, लेकिन कोई भी प्रॉपर रिप्लाई इनकी तरफ से नहीं है। रिटर्न रिक्वेस्ट मैंने की है दो प्रोडक्ट की, एक ट्राईपॉड मंगाया था और एक जो एयर इन्फ्लेटर था उसका। तो रिटर्न पॉलिसी मुझे नहीं लग रहा है कि इनकी बेटर है, ये बस घुमा रहे हैं मुझे लग रहा है। अभी दो तीन दिन मैं और देखूंगा, अगर ये रिटर्न उसको नहीं करते हैं तो फिर एक और वीडियो बनाकर मैं इनका डालूंगा इनकी रिटर्न पॉलिसी के बारे में। तो फ्रेंड्स आज की क्वेश्चन आंसर का सिलसिला यहीं पर ख़त्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो कर दीजिए लाइक एंड शेयर, और अगर आपने पहली बार हमारे चैनल पर विजिट किया है तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।